हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का 2thepoint के Current Affairs के सेशंस में। हम पिछले चंद दिनों से एनवायरनमेंट से रिलेटेड जो कोई भी इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल ट्रीटीज़ और कन्वेंशंस है उन सभी के बारे में बात कर रहे हैं। तो उसी सीरीज़ के तहत आज के दिन हम Basel Convention के बारे में बात करेंगे। हम जानने की कोशिश करेंगे कि दरअसल ये Basel Convention जो है वो डील किससे करता है, वो किस चीज़ को रेगुलेट या फिर प्रोहिबिट करने की कोशिश करता है और दुनिया में खासकर एनवायरनमेंट की सस्टेनेबिलिटी और एनवायरनमेंट के प्रोटेक्शन के लिए Basel Convention कितना ज़रूरी है, उन सभी चीज़ों के बारे में आज का हमारा टॉपिक। तो आइए शुरू करते हैं। The Basel Convention aims to protect the environment by bringing measures to control and regulate hazardous and other waste disposals. यहाँ पर तीन चीज़ें हैं जो आपको जाननी है। सबसे पहला, बेसल जो है वो दरअसल एक सिटी है स्विट्ज़रलैंड में, जो कि बहुत ही एक वाइब्रेंट सिटी है, खासकर फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के लिए वो जाना जाता है। तो ये कन्वेंशन उसी सिटी में साइन किया गया था और ये एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करता है, किस तरीके से कंट्रोल और रेगुलेट करना चाहता है hazardous एंड वेस्ट डिस्पोजल से। अब देखिए, hazardous और वेस्ट डिस्पोजल्स यानी कि कोई भी जो टॉक्सिक नेचर में होते हैं प्रोडक्ट्स या फिर जो कोई भी वेस्ट प्रोडक्ट्स, खासकर जब हम फार्मेसी इंडस्ट्रीज से देखते हैं या फिर हॉस्पिटल्स वगैरह से भी कई hazardous इस तरीके से वेस्ट डिस्पोजल जो है वहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं, जो कि किसी और एनवायरनमेंट को या फिर किसी और सोसाइटी को, किसी और कंट्री या फिर किसी और इंसान को जो है वो एडवर्सली वो इफेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरीके के hazardous और वेस्ट डिस्पोजल्स को जो है वो कंट्रोल करने की कोशिश करता है, रेगुलेट करने की कोशिश करता है। The negotiations for the conventions were started in the late 1980s under the auspices of United Nations Environment Program. हमने पिछले चंद दिनों से भी कई वीडियोस बनाए हुए हैं, तो हमने देखा वहाँ पर भी यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम ही या तो उसका एक सेक्रेटेरिएट की तरह वो काम कर रहा था या फिर एक ट्रस्टी की तरह वो काम कर रहा था या फिर उसके पूरे काम खुद ही जो है वो यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम ही अंडरटेक कर रहा था। तो, तो इसमें भी जो है यानी कि खुद Basel Conventions के जितने भी नेगोशिएशंस थे वो सभी यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने ही शुरू किए हुए थे। इंडीड अगर हम ये कह सकें तो बेहतर होगा, जितने भी इंपॉर्टेंट इस तरीके के एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन के जो कन्वेंशंस है वो कहीं ना कहीं यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम के ही इनिशिएटिव हैं। It aims to protect the human environment from the adverse effect of hazardous waste that is generated, managed and disposed of in the world community. जो कोई भी इस तरीके के hazardous waste products या फिर uh, जो इस तरीके के अदर हार्मफुल जो प्रोडक्ट्स हम डिस्पोज करने की कोशिश कर रहे हैं उन्हें किस तरीके से कर रहे हैं, या फिर क्या फिर उन्हें ओपनली जो है वो डंप किया जा रहा है या फिर किसी एडजॉइनिंग रिवर वगैरह में उसे बहा दिया जा रहा है, साइंटिफिकली क्या आप उसे डिस्पोज कर रहे हैं या नहीं, किस तरीके से कर रहे हैं, तो इन सभी चीज़ों के बारे में ए टू जेड जो है वो Basel Convention डील करने की कोशिश करता है। It came into force in 1992. The Basel Convention Secretariat is situated in Geneva, Switzerland. तो खुद स्विट्जरलैंड का ही एक सिटी है, तो जेनीवा जो है स्विट्जरलैंड का कैपिटल है, तो वहीं पर भी इस Basel Convention का जो है सेक्रेटेरिएट लोकेटेड है।
It applies prior consent approval procedure, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे भी हम चंद इंपॉर्टेंट वीडियोस इसी तरीके के एनवायरनमेंट से रिलेटेड वीडियोस के बारे में बात करेंगे कन्वेंशंस के, तो वहाँ पर भी बार-बार आपको ये प्रायर कंसेंट अप्रूवल प्रोसीजर देखने को मिलेगा। तो आइए जानते हैं कि ये क्या है। To regulate the transboundary movements of hazardous and other wastes. देखिए, प्रायर कंसेंट अप्रूवल प्रोसीजर ये होता है कि जब कोई एक स्पेसिफिक कंट्री अपने कंट्री के जो खासकर इस तरीके के hazardous और वेस्ट जो डिस्पोजल्स होते हैं वो किसी दूसरे कंट्री में जो है वो डायरेक्टली डंप नहीं कर सकता, तो चाहिए कि उस कंट्री के स्पेसिफिक गवर्नमेंट से पहले परमिशन लें कि भाई हम जो है ये पूरा hazardous वेस्ट जो है या फिर hazardous एंड वेस्ट डिस्पोजल जो है वो आपके कंट्री में भेज रहे हैं, ताकि वहाँ पर कोई स्क्रैप वाला जो है वहाँ पर उसने कुछ ख़रीदा होगा या फिर किसी भी तरीके का एक रिसाइकलिंग प्रोसेस वहाँ पर किया जा रहा है या फिर वहाँ पर डिस्पोज करने जो है हम जा रहे हैं। तो इस तरीके के ट्रांजैक्शंस में खासकर जब hazardous वेस्ट disposals एक कंट्री से दूसरे कंट्री में जा रहे हैं तो जो कंट्री यहाँ पर उसे रिसीव कर रही है चाहिए कि वो अपना रिटर्न कंसेंट जो है वो एक्सपोर्टिंग कंट्री को दे, तभी जो है ये hazardous या फिर वेस्ट प्रोडक्ट जो है वो इंपोर्टिंग कंट्री में जा सकता है। Non-parties cannot transport hazardous waste to and from each other unless special, specially agreed. Basel Convention states such transportation illegal. तो इस तरीके के विदाउट प्रायर कंसेंट अप्रूवल के अगर कोई भी एक कंट्री, देखिए बेस्ट एग्जांपल अगर मैं दे सकूं तो ऐसे कई डेवलप्ड कंट्रीज हैं, यूएस है या फिर कनाडा, जो कई अफ्रीकन कंट्रीज में जाकर अपना ये hazardous और वेस्ट डिस्पोजल जो है वो वहाँ पर डिस्पोज करते हैं। तो ये तो बहुत ही बुरी चीज़ है क्योंकि अफ्रीका के ज़्यादातर कंट्रीज जो है वो नॉन डेवलप्ड हैं, तो जाहिर सी बात है कि आप एक एडवर्स चीज़ अपने कंट्री का जो hazardous वेस्ट है वो जाकर किसी और जो दूसरा कंट्री जो इतना अच्छी तरीके से साइंटिफिकली टेक्नोलॉजिकली डेवलप नहीं है तो आप वहाँ पर जाकर डंप कर रहे हैं, तो वहाँ के लोगों के और वहाँ के एनवायरनमेंट के साथ जो है आप खिलवाड़ कर रहे हैं। तो इस तरीके के ट्रांजैक्शंस को, इस तरीके के एडवर्सरीज को रोकने की कोशिश करता है Basel Convention. The member nations to the conventions are required to have domestic legislations for both prevention and the punishment of the illegal trafficking of such hazardous waste. यानी कि जो कोई भी मेंबर है इस कन्वेंशन का उस पर भी एक ऑब्लिगेशन रखा गया है कि आप नेशनल लेवल लॉज भी जो है बनाकर रखिए, क्योंकि इस तरीके के hazardous वेस्ट को जो है किसी भी तरह रैंडमली डिस्पोज नहीं किया जा सकता। इंटरनेशनली तो हम हैं, लेकिन नेशनली भी आप अपनी पूरी कोशिश कीजिएगा। It ensures that the member nations control the generation, storage, transportation, treatment, reuse, recycling, recovery and final disposal of hazardous waste. जैसे कि मैंने पिछले स्लाइड में ही कहा कि ए टू जेड आप इस hazardous waste से किस तरीके से डील करेंगे, चाहे वो डेवलपिंग कंट्री हो या फिर कहीं पर भी इस तरीके का hazardous waste जो है वो जनरेट होता हो, आप किस तरीके से उसे ट्रीट करेंगे, ट्रांसपोर्ट करेंगे, स्टोर कहाँ पर करेंगे, उसका रीयूज़ हो सकता है क्या या फिर उसे रिसाइकिल किया जा सकता है, उसकी रिकवरी और फाइनली उसे किस तरीके से आप डिस्पोज करेंगे, इन सभी के बारे में इंफॉर्मेशन देना पड़ता है।
Conference of Parties is a primary organ of the Basel Convention and is responsible to make decisions about the operation of the convention. It meets biennially. यानी कि ये जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज है, देखिए कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज यानी कि जो कोई भी सिग्नेटरीज है वो अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को वहाँ पर भेजते हैं, कॉन्फ्रेंसेस वगैरह जो है रखे जाते हैं। तो इस तरीके से कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्राइमरी ऑर्गन है जो इस कन्वेंशन से रिलेटेड अलग अलग रिपोर्ट्स जो है, डाटा वगैरह अपने पास रखता है, उसे उन्हें एनालाइज करता है, पब्लिश करता है और किस तरीके के अमेंडमेंट्स जो है वो ज़रूरी होते हैं, इन सभी के बारे में कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज जो है वो डील करता है। और ये हर दो साल में एक बार मिलते हैं, यानी कि हर दो साल में एक बार इनकी कॉन्फ्रेंस होती है, बैठक होती है। Basel Convention defines waste as something that needs to be disposed of by the provision of the national law. इसीलिए जो है उन्होंने नेशनल लॉ बनाने के लिए जो है रिकमेंड किया हुआ है, क्योंकि हर कंट्री में अलग अलग प्रोडक्ट जो है वो हजार्ड या फिर वेस्ट माना जाएगा। तो हर कंट्री की नीड और नेसेसिटी के हिसाब से जो जिस जिस कंट्री ने भी जिस जिस वेस्ट प्रोडक्ट को जो है लिस्ट किया हुआ है अपने अनेक्सर अनेक्शर्स में, तो उसी तरीके के प्रोडक्ट्स को जो है वहाँ पर बैन किया जाएगा, उनके ट्रांसपोर्टेशन पर रोक लगा दी जाएगी। तो इसमें यहाँ पर भी हमें दो अलग अलग एनेक्सेस देखने को मिलेंगे। Annexes 1 defines hazardous waste while Annexes 2 defines the other waste. यानी कि जाहिर सी बात है कि फर्स्ट लिस्ट में जो है वो hazardous waste जो कि बहुत ही हार्मफुल है, किसी भी तरीके से उनका ट्रांसपोर्टेशन अलाउ नहीं कर सकते, और अगर अलाउ करेंगे भी तो किस तरीके से उन्हें डिस्पोज ऑफ करेंगे, इन सभी के बारे में देना पड़ेगा। और एनेक्स टू में जो है बाकी के जो कोई भी जितने अदर वेस्ट, हालांकि ये भी हार्मफुल है लेकिन ज़्यादातर हजार्ड जो है नहीं होते, इस तरीके के प्रोडक्ट्स हमें वहाँ पर देखने को मिलेंगे। एंड ये भी जो है नेशनल यानी कि हर कंट्री को चाहिए कि वो जो कोई भी इस कन्वेंशन का पार्टी है वो इस तरीके के लिस्ट जो है वो प्रोवाइड करे। Few of the wastes that are regulated under the Basel Convention, तो आइए देखते हैं। Biomedical and health care waste, जो कोई भी यूज्ड सिरिंजेस वगैरह होते हैं, जो कोई भी मेडिकल इक्विपमेंट वगैरह इस्तेमाल करते हैं तो वो भी uh, इस Basel Convention में जो है वेस्ट की तरह देखा जाएगा। Used oils, used lead acid batteries etcetera, ये सभी जो है वो हार्मफुल होते हैं, एडवर्सली जो है एनवायरनमेंट को और ह्यूमन हेल्थ को इफेक्ट करते हैं, तो ये सभी जो है वो hazardous और वेस्ट के कैटेगरी में जो है देखा जाएगा as per Basel Convention. Apart from the waste, the Basel Convention also handles some tropic, some topical issues like electronics and electrical waste, e-waste जिसे हम कहते हैं, जो कोई भी पुराने मोबाइल्स, कंप्यूटर, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस जो हम फेंक देते हैं उसमें भी हमें मर्क्यूरी वगैरह का कंटेंट देखने को मिलेगा। मर्क्यूरी भी बहुत हार्मफुल होती है। आपने मिनामाटा डिसीज़ के बारे में सुना होगा, हम आपको इस यूट्यूब चैनल पर जो है मिनामाटा कन्वेंशन के बारे में भी देखने को मिलेगा, आप जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। तो इस तरीके से ई वेस्ट से जो है वो, वो भी बहुत ही हार्मफुल होता है। शिप डेस्टिन्ड फॉर डिसमेंटलिंग, जो बड़े बड़े शिप्स अपने पूरी सर्विस के बाद डिसमेंटल के लिए जाते हैं, वहाँ पर भी बहुत ही एडवर्स और पोल्यूशन जो है वो फैलता है। इन सभी चीज़ों के बारे में भी ये Basel Convention डील करने की कोशिश करता है। ये थी चंद बातें आपको जाननी थी Basel Convention के बारे में। Thank you for watching my video.